तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. सबसे पहले गाइस हम लोग अपनी बातों को शुरू करेंगे फ्राइडे नाइट SmackDown के एपिसोड की व्यूअरशिप को लेके। तो भाई पिछले हफ्ते की व्यूअरशिप हमने देखी नहीं थी, ध्यान ही नहीं दिया था भाई, हॉल ऑफ फेम था, रेसलमेनिया वीकेंड था, तो कौन ध्यान दे रहा है SmackDown की व्यूअरशिप का। लेकिन इस हफ्ते देखते हैं भाई, इस हफ्ते की व्यूअरशिप काफ़ी इंपॉर्टेंट है because यहाँ पे नए चैंपियन है, ना ही Roman Reigns है ना ही रॉक है, तो यहाँ पे व्यूअरशिप क्या आई है आप लोग देख सकते हो कि बताया जा रहा है कि इस वीक की व्यूअरशिप है two point three five seven millions. हालांकि ये भी अच्छी व्यूअरशिप है, I mean बहुत अच्छी व्यूअरशिप है, लेकिन आगे डिपेंड करता है कि अगले हफ्ते क्या व्यूअरशिप आती है, because ये तो भाई मान के चलो कि रेसलमेनिया के आफ्टर मैथ के लिए इतनी व्यूअरशिप आई, रॉ में भी बहुत अच्छे नंबर्स आए थे, SmackDown में भी अच्छे नंबर्स आए। आगे देखना होगा क्या होता है, because अब रोमन भी नहीं है, रॉक भी नहीं है एंड नया चैंपियन है, तो पता नहीं भाई कितना चलेगा कितना नहीं चलेगा, वो देखना होगा अगले हफ्ते। बाकी जो SmackDown में दो बड़े सेगमेंट्स थे, एक तो कोडी रोड्स का प्रोमो एंड एक सोलो सिकोआ का बिट्रल, उन्होंने खुद को ट्राइबल चीफ बताया एंड उसके बाद tama tonga आ गए। तो ये दो सेगमेंट सबसे ज़्यादा ड्रॉ कर रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर भी। इवन सोलो सिकोआ tama tonga वाला सेगमेंट भाई कोडी रोड्स के सेगमेंट से भी ज़्यादा ड्रॉ कर रहा है। तो अभी के हिसाब से SmackDown की व्यूअरशिप में इन दोनों ने बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूट करा है। Two point three five seven million number है इस वीक के, पिछले हफ्ते की तरह ही ये कुछ बताया जा रहा है। अभी आगे आप लोग क्या एक्सपेक्ट करते हो SmackDown की व्यूअरशिप से, कमेंट करके बताना भाई। देखते हैं आगे क्या हालात बनते हैं क्या नहीं बनते हैं। हम लोग आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि रिकिशी को लेके। रिकिशी भाई ना जब से ये ब्लड लाइन की स्टोरी स्टार्ट हुई है WWE के अंदर पैंडेमिक एरा से, तभी से टीज करते हैं कि वो आ सकते हैं नहीं आ सकते हैं, लेकिन आ ही नहीं रहे। मैं टू बी ऑनेस्ट चाहता हूँ कि कोई बूढ़ा आदमी आए भाई ब्लड लाइन से, वो अनोआ फैमिली से, because वो जो एक होता है ना कि पंचायती वाली बात है या फिर वो पुरखों वाली बात है कि पुरखे आके समझा रहे हैं कुछ पुरानी बात, मतलब ऐसे अरे भाई लेजेंड्स हमारे फैमिली के बड़े लोग हैं, इनकी बात माननी पड़ेगी, वो चीज़ मिल नहीं पा रहा है, मसाला वो मसाला नहीं मिल रहा, तो वो रिकिशी दे पाएंगे, लेकिन रिकिशी आ ही नहीं रहे। अब इन्होंने भाई रिएक्ट करा SmackDown में हुआ अटैक के ऊपर, जिमी उसो के ऊपर जो अटैक हुआ, इनके बेटे नहीं करा, इनके बेटे के ऊपर अटैक, यानी सोलो सिकोआ ने करा अटैक जिमी उसो के ऊपर। अब यहाँ पे क्या कहते हैं भाई रिकिशी, आप लोग देख सकते हो कि एक घंटे पहले इन्होंने ट्वीट करा, लिखते हैं यहाँ पे stay in your lane and उसके बाद ब्लड लाइन वाली इमोजी, ब्लड वाली emoji and we the ones वाली इमोजी है यहाँ पे। तो भाई अब इसका मतलब तो सिंपल है कि ब्लड लाइन से लिंक्ड है, लेकिन स्टे इन योर लेन किसको कह रहे हैं, सोलो सिकोआ को, जिमी उसो को या फिर tama tonga को। अगर मुझे गेस करना होगा, एक नेम लेना होगा, तो मैं शायद tama tonga का नेम लूँगा, because tama tonga इनका खुद के, इनके खुद के बेटे नहीं है, वो हाकू के बेटे हैं। तो भाई अपने बेटे को मुझे नहीं लगता कि ये कह रहे हैं, चाहे वो सोलो हो चाहे जिमी हो। जिमी तो भाई वैसे ही पीटे हैं, वो किस लेन में रहेंगे किस में नहीं रहेंगे। तो I think कि ये tama tonga को कह रहे हैं स्टे इन योर लेन, यानी कि तू अपनी चीज़ें देगा ही अपने लाइन में रहे, यहाँ पे मत टपक, शायद ये हो सकता है। बाकी भाई मैं तो देखो यार सिर्फ गेस ही कर सकता हूँ। अभी के हिसाब से रिकिशी ने ये एक ट्वीट पोस्ट करा है। अभी यार ये आना चाहिए इनको यार, बहुत हो गया भाई, वेट हो गया मेरा तो, मतलब जे जिमी में ही आ जाना चाहिए था, लेकिन पता नहीं वहाँ क्यों नहीं लेकर आए WWE वाले, बट अगर यहाँ पे लेकर आते हैं तो अच्छी बात होगी, let's hope so.
आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि BIG E को लेके। तो BIG E का अब WWE return, I mean wrestling return आपको कभी भी देखने को नहीं मिलेगा। परमानेंटली मान के चलो कि BIG E रिटायर हो गए, या फिर ऐसा कह लो कि एज के साथ जो कंडीशन बन गई थी नेक इंजरी के बाद, वही सेम कंडीशन बेचारे BIG E के साथ हो गई है। तो कहते हैं BIG E कल ट्वीट पोस्ट करके, hey all, two years neck scans are in, things are unchanged, my C one has healed fabulously but has not formed new bone, I am not medically cleared and truthfully I may never be cleared, but I am blessed to be free of pain, immensely happy and otherwise healthy, life is good. तो कहते हैं भाई कि इनके स्कैन्स वगैरह आ चुके हैं, दो साल हो गया इस चीज़ को। एंड उसके बाद कहते हैं कि जो चीज़ें हैं ना भाई वो अनचेंज्ड हैं, यानी कुछ बदला नहीं है। हाँ हील तो हुआ है मेरा सी वन, ये वो पीछे नेक का पार्ट, लेकिन हील तो हुआ है, बट हाँ एक नई हड्डी उसमें फॉर्म नहीं हुई है, तो मैं मेडिकली क्लियर नहीं हूँ कम्पीट करने के लिए। एंड अगर सच बोलूँ ट्रूथफुली तो शायद मैं कभी क्लियर भी नहीं हो पाऊँगा, यानी कि मैं कभी रेसल भी नहीं कर पाऊँगा। लेकिन हाँ मैं ब्लेस्ड हूँ कि वो जो दर्द था मुझे, वो जो ऐसा दर्द था जो प्राण निकालने वाला दर्द था, because BIG E ने पहले ही बता रखा है, वो उस दर्द से मुझे छुटकारा मिल गया। मैं काफ़ी उस चीज़ के लिए खुश हूँ एंड एक हेल्दी लाइफ जी रहा हूँ, लाइफ इज़ गुड। कहते हैं कि रेसलिंग के अलावा सारी चीज़ें सही है and I hope, I really hope कि BIG E वापस आएँ। लेकिन अगर थोड़ी सी भी दिक्कत है, अगर थोड़ा सा भी ट्रबल है तो रिस्क नहीं लेना चाहिए, because BIG E ने पहले ही बता रखा है कि डॉक्टर्स ने इनको कहा था कि आप मरते मरते बचें, अगर थोड़ा सा भी इधर उधर होते तो ये नेक इंजरी आपके प्राण निकाल कर लेके चली जाती। तो भाई ये बहुत अच्छी चीज़ हुई कि BIG E को कुछ नहीं हुआ एंड होप कि रसल ना ही करे तो बेटर है, because रसल करेंगे तो भाई इंजरी के चांसेस बढ़ेंगे एंड then उसके बाद दुर्घटना हो सकती है। सो लेट्स होप ऐसा ना ही हो। BIG E एक तरीके से रिटायर हो गए भाई, तो लोग thank you Big E, thank you Big E कह रहे हैं। हालांकि इंडिया में BIG E की उतनी ज़्यादा पॉपुलैरिटी नहीं है, बट स्टिल हमने आग के सामने अपने किसी को एक्टिवली परफॉर्म करते हुए देखा हो, देन इंजरी के बाद वो रिटायर हो जाते हैं, तो भाई thank you BIG E बोलना हमारा भी बनता है। तो कमेंट सेक्शन के अंदर आप लोग thank you BIG E लिख सकते हो। अब चाहे आप वो BIG E के कमेंट सेक्शन में लिखो, चाहे इधर कमेंट सेक्शन में लिखो, वो आपके ऊपर आप लोग लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि WWE के मेजर प्रोडक्शन चेंजेस को लेकर। तो ट्रिपल एच ने भाई रेसलमेनिया के बाद के प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर आइडिया हमें दे दिया था कि कुछ मेजर प्रोडक्शन चेंजेस होने वाले हैं। अभी हम लोग देख रहे हैं कि स्टेज में भी काफ़ी बदलाव हो चुका है रॉ SmackDown में, हालांकि बिल्कुल अच्छा नहीं है लेकिन चलो फिर भी जो भी है। अब अभी के हिसाब से पी डब्ल्यू इंसाइडर का क्या कहना है भाई, क्या क्या चेंजेस हो सकते हैं, मैं आपको वो बता देता हूँ। WWE will be pulling back from much of the augmented reality content they use weekly on Raw and SmackDown. Plan is for that content to remain on occasion like PPV events but will not be as much of a hallmark on weekly programming. आप देखते हो कि Roman Reigns की एंट्रेंस पे या फिर बेकी लिंच की एंट्रेंस पे एक ग्राफिक आता है एंट्रेंस से पहले, सुपरस्टार दिखाने से पहले, तो वो जो ग्राफिक है WWE अब मंडे नाइट और SmackDown में वीकली एपिसोड्स में नहीं यूज करेगी, वो लाइकली पीपीवी इवेंट्स या फिर किसी बड़े ओकेजन के लिए यूज होगा। इसके बाद कहा जा रहा है the company will also be cutting back on the amount of staff and equipment brought to shows for lighting and production purposes. They will also be cutting back on the number of production trucks at the events. यानी कि WWE जो वीकली शोज करती है उसके लिए भाई बहुत सामान एंड बहुत स्टाफ वगैरह लेके प्रोडक्शन ट्रक में घूमती है। तो कहा जा रहा है कि अभी staff, equipment and production truck इन तीनों में कट्स लगेंगे एंड बहुत कम स्टाफ, बहुत कम इक्विपमेंट एंड कुछ चंद प्रोडक्शन ट्रक्स जाने वाले हैं इवेंट्स के लिए। इससे क्या होगा, इससे अफेक्ट पड़ेगा शो की लाइटिंग पे एंड प्रोडक्शन पे। भाई रेसलमेनिया फोर्टी नाइट वन वगैरह की लाइटिंग हमने देख ली, सऊदी के सोच से भी खराब लाइटिंग थी, लाइव इवेंट की तरह लाइटिंग थी, बिल्कुल अंधेरा अंधेरा, तो वो नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर उसको करने के लिए ये कट किया जा रहा है तो ये बहुत ही बेकार डिसीजन है। इतने पैसे बचा के भाई अगर आप प्रोडक्शन ही बेकार कर दे रहे हो तो बेकार है। Because WWE को मेनली लोग, हम लोग जैसे लोग जो हैं भाई इसलिए पसंद करते हैं because भाई इसकी जो प्रोडक्शन है वो टॉप टियर होती है, टॉप नॉच होती है। तो अगर उसमें ही कहीं झंझट आ रही है तो बेकार है। उसके बाद कहा जा रहा है कि ये जो चेंजेस है भाई ये इसलिए हो रहे हैं because एंडेवर एरा के अंदर WWE को रीस्कल्प्ट करा जा रहा है, तो ये कुछ बताया जा रहा है। अभी क्या आप इन चेंजेस से खुश होने वाले हो, कमेंट करके बताना। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है भाई hikuleo को लेके। तो hikuleo कौन है? ये है tama tonga के भाई। WWE इनके ऊपर भी नजरें बना के बैठी है कि इनको भी शायद आगे जाके कंपनी में ये ले सकेंगे। कहा जा रहा है the Tokyo Sports article about Tama Tonga's WWE debut mentioned that WWE is rumoured to pay close attention to his younger brother Hikuleo. अगर मैं गलत नहीं प्रोनाउंस कर रहा हूँ तो ये hikuleo ही है। कहा जा रहा है टोक्यो स्पोर्ट्स की तरफ से, जिन्होंने बताया था कि गिउलिया भाई अमेरिका की तरफ ट्रैवल कर रही हैं एंड शायद WWE के लिए जा रही हैं वो, तो उनका ही कहना है कि जो tama tonga है, चलो भाई वो तो आ गए WWE के अंदर, लेकिन WWE ना काफ़ी क्लोज अटेंशन पे कर रही है, यानी नज़रों पे बिल्कुल चढ़ा के रख रही है इनके छोटे भाई यंगर ब्रदर hikuleo को। तो ये भी भाई काफ़ी फेमस है उधर जापान साइड में, तो हो सकता है WWE इनको भी लेना चाहती हो एंड इसीलिए इनके ऊपर नज़रें करा के बैठी हो। तो कहा जा रहा है, अ, टोक्यो स्पोर्ट्स की तरफ से यही, तो भाई इनके ऊपर भी आपको नज़रें रखनी चाहिए। Let's see आगे क्या होता है। बात कर लेते हैं गाइस हम लोग अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, लेकिन उससे पहले एक सेकंड निकाल के सब्सक्राइब कर लो। 73.6 के कर देने हैं भैया, ज़्यादा नहीं बचा, 30-40 सब्सक्राइबर बचे हैं, तो फटाफट से कर दो। यहाँ पे आपको WWE की अपडेट सबसे पहले मिलती है। हम लोग बात करते हैं Roman Reigns के बारे में। तो भाई क्या ये अब बिल्कुल कंफर्म हो गया कि Roman Reigns बेबी फेस बन के ही आने वाले हैं या फिर Roman Reigns हील ही होंगे? तो देखो भाई ये चीज़ समझनी काफ़ी ज़्यादा जरूरी है because लोग सीधा बेबी फेस से ना कंपेयर करने लगते हैं 2018-19 वाले रोमन से, एंड अब जिनको ट्राइबल चीफ की आदत लग गई है वो उस रोमन को नहीं देखना चाहते हैं। ऐसा नहीं कि उनमें कोई बहुत खराबी थी, मेरे हिसाब से वो भी सही थे, लेकिन सिर्फ उनको ओवर हेट करा गया था, उसमें भी काफ़ी सही कैरेक्टर था उनका। लेकिन हाँ ट्राइबल चीफ एक अलग लेवल की चीज़ थी। अब रोमन का कैरेक्टर क्या होगा रिटर्न के बाद, स्पेशली because ये जो नई ब्लड लाइन है पॉसिबली रॉक जिसको चला रहे हैं, शायद बाद में रिवील होंगे, वो जो है भाई हील ब्लड लाइन है। तो अब रोमन क्या आगे करेंगे, इसमें तो शामिल होंगे नहीं, तो इसका मतलब है कि सामने वाला बंदा ऑटोमेटिकली फेस हो जाएगा। बिल्कुल Roman Reigns फेस हो जाएंगे, लेकिन बेबी फेस नहीं होंगे। बेबी फेस एंड फेस में भी अंतर है, इसमें भी एक बहुत बड़ा डिफरेंस है, लोग समझते नहीं, मैं आपको बता दूं। हील तो आप लोग समझ गए, फेस होता है भाई, मैं आपको एग्जांपल से बता देता हूँ। एक फेस हो गया मान के चलो सेथ रॉलिंस की तरह कि हाँ भाई सेथ रॉलिंस फेस है। एक हो गया बेबी फेस, वो हो गया कोडी रोड्स की तरह कि कोडी रोड्स को बहुत सारे लोग टॉर्चर करके जाता है, आप देखते होगे, कोडी को खूब रुलाया Roman Reigns ने पिछले साल भी एंड इस साल भी काफ़ी, लेकिन सेथ रॉलिंस उस तरीके के बेबी फेस नहीं है, सेथ रॉलिंस नॉर्मल फेस है, मतलब उनके साथ जो जैसा करता है वो वैसा ही कर देते हैं। तो फेस एंड बेबी फेस में अंतर ये है कि जो बेबी फेस है वो हद से ज़्यादा अत्याचार सहता है, जिस तरीके से डैनियल ब्रायन के साथ हुआ था रेसलमेनिया थर्टी के आसपास। लेकिन फेस होता है कि नॉर्मल सुपरस्टार है, हाँ अच्छा इंसान है, लेकिन फालतू उसके साथ फालतू फंड की बकवास मत करो, वो वाली चीज़ है। तो ऐसे में भाई यही बात है, यही डिफरेंस है। एंड Roman Reigns आएंगे तो बेबी फेस नहीं बनेंगे, फेस बनेंगे। एंड इवन फेस में भी भाई वो विशस फेस बनेंगे जो कि ट्राइबल चीफ वाले कहीं ना कहीं कैरेक्टरिस्टिक को लेके घूम रहा होगा। तो वो कोई लुच्चू पुच्चू रोमन नहीं आने वाले हैं कि बेबी फेस है तो पिट जा रहे हैं, ये हो जा रहा है, वो हो जा रहा है। हाँ फेस है तो कहीं ना कहीं वो सिंपैथी दिखाने के लिए हल्का करना ही पड़ता है, लेकिन फिर भी ये रोमन भाई वो जाइगेंटिक ट्राइबल चीफ की तरह ही होने वाले हैं, बस थोड़े से छोटे मोटे चेंजेस होंगे। मान के चलो देखने के लिए क्राउड के सामने रोमन अच्छे हो जाएंगे, गुंथर के टाइप का समझ लो भाई, इतना कह सकता हूँ मैं आपको। गुंथर अभी हील है लेकिन फिर भी फैंस उनको पसंद करते हैं, तो रोमन मान के चलो भाई फेस होंगे लेकिन ट्राइबल चीफ की तरह उनको ट्रीट करा जाएगा। तो यही मान के चलो अभी इस वीडियो के लिए फिलहाल ये अपडेट्स है। I hope आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मेरे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसी WWE की न्यूज़ रूमर अपडेट्स सब कुछ सबसे पहले मिलती रही। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।